स्टूडेंट है, आप सभी स्टूडेंट को मैं बहुत बड़ी अपडेट जो है देना चाहता हूं कि छत्तीसगढ़ में जो है ADEO सहायक विकास विस्तार अधिकारी के पदों पर जो है बम्पर भर्ती आया है और आप जो है किस तरह से आवेदन कर सकते हैं। ADEO के लिए शैक्षणिक योग्यता, एजुकेशन qualification क्या होगा, एज लिमिट जो है कितना है, कौन से कैटेगरी के लिए कितना पोस्ट है, कैटेगरी वाइज आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा कि जनरल कैटेगरी के लिए कितना पोस्ट है, ओबीसी के लिए, एससी के लिए, एसटी के लिए कितना है, आवेदन शुल्क जो है कितना है और syllabus और एग्जाम पैटर्न क्या है और ADEO के कितने पोस्ट जो है निकलने वाला है और ADEO भर्ती परीक्षा की तैयारी आपको जो है किस तरह से करना है, कितने घंटे की पढ़ाई आपको करना चाहिए और कौन-कौन सी बुक आपको पढ़ना चाहिए। क्योंकि क्या होता है कि जब ADEO का भी वैकेंसी आने वाला है उसके बाद बहुत सारे पब्लिशर होते हैं, वो बुक पब्लिश करते हैं और आप में से काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो उन बुक को ले लेते हैं, MCQ question, multiple choice question. लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि उनमें से एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाता और आप लोग सोचते हैं कि मैंने तो ADEO का बुक खरीद लिया है, अब इसी से प्रिपरेशन करूँगा और मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। तो आप लोगों की सबसे बड़ी गलतफहमी है, क्योंकि आप लोगों को बताना चाहता हूं कि cg vyapam में सबसे बड़ा पोस्ट अगर कोई होता है तो वो होता है सहायक विकास विस्तार अधिकारी ADEO, क्योंकि इसमें आपको स्टार्टिंग सैलरी ही पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ जो है देखने को मिलता है, क्योंकि एक अधिकारी लेवल का पोस्ट है और अधिकारी लेवल के पोस्ट एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए सिर्फ एक ही बुक से यदि आप पढ़ाई करेंगे तो कहाँ से सिलेक्शन हो पाएगा। तो इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगा, 10 से 12 बुक बताऊंगा, जिन बुक को यदि आप फॉलो करते हैं, कंसिस्टेंसी मेंटेन करते हैं, डेली पढ़ाई करते हैं, पढ़ाई करने के बाद रिवीजन करेंगे तो आप निश्चित तौर पर जो है ADEO अधिकारी जो है बन सकते हैं। तो किस तरह से कितने घंटे की आपको पढ़ाई करना है, क्या करना है, syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है, क्योंकि cg vyapam में बाकी जो एग्ज़ाम होते हैं, चाहे वो आपका vyapam में पटवारी का हो गया, हॉस्टल वार्डन का हो गया, मंडी निरीक्षक का हो गया, उनका syllabus जो है अलग रहता है और सहायक विकास विस्तार अधिकारी ADEO का syllabus बिल्कुल ही अलग रहता है। और इसमें आप लोगों के लिए प्लस पॉइंट है कि ADEO में जो है मैथ्स और रीजनिंग से क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, तो जो स्टूडेंट जो मैथ्स में बिल्कुल वीक है उनको गणित के बारे में ए बी सी डी कुछ भी नहीं आता, कुछ भी जानकारी उनको नहीं है, तो उनके लिए बहुत अच्छी बात है। आप बाकी में अच्छे मार्क्स अगर कवर कर लेंगे तो आपका सिलेक्शन ज़रूर हो पाएगा। तो कितने पोस्ट आप लोगों के लिए निकलने वाला है, तो सबसे पहले आप सभी को बताना चाहता हूँ कि ADEO के चौदह सौ पंद्रह, चौदह सौ नहीं, चार सौ पंद्रह पोस्ट आप लोगों के लिए निकलने वाला है, 415 पोस्ट ADEO का। और इसके बात करें नोटिफिकेशन का तो कुछ ही दिनों में इसके लिए जो है नोटिफिकेशन जो है जारी हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न है, शैक्षणिक योग्यता। तो ADEO के लिए आवेदन करने के लिए आपका जो है किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी से आपके पास जो है स्नातक की डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, किसी भी सब्जेक्ट में, चाहे आप बीए के स्टूडेंट हो, BSc, BCom, BSc agriculture, B pharmacy, BSc nursing, engineering, polytechnic, कोई भी सब्जेक्ट के स्टूडेंट हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए और इसके साथ ही आपका रोज़गार पंजीयन होना चाहिए, क्योंकि किसी भी गवर्नमेंट जॉब में वैकेंसीज में अप्लाई करने के लिए आपका जो है रोज़गार पंजीयन होना कंपलसरी रहता है, तो रोज़गार पंजीयन ज़रूर करा लीजिए। एज लिमिट की बात करें तो इसके लिए मिनिमम एज लिमिट है 21 वर्ष आपका तो होना ही चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट की बात करें तो 40 वर्ष, एस सी एस टी को 5 वर्ष का छूट दिया जाता है, ओबीसी कैटेगरी वाले स्टूडेंट को 3 वर्ष का छूट जो है आयु सीमा में जो है देखने को मिलता है। चयन प्रक्रिया की बात करें तो आपका सीधी भर्ती है, सिर्फ आपको एग्जाम को क्वालिफाई करना है, जो M C Q question written exam होता है उसको। अब आगे आप लोगों को बताता हूँ syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में और आप जो है किस तरह से एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं और पूरा बुक लिस्ट भी आप लोगों को बताऊंगा। साथ ही आप लोगों को लास्ट में बताऊंगा कि आवेदन आपको कब करना है और आवेदन करने के लास्ट डेट जो है क्या है। तो आप सभी को बताना चाहता हूं कि ADO भर्ती परीक्षा के syllabus और एग्ज़ाम पैटर्न के बारे में। तो ADO में जो है कुल 150 प्रश्न पूछे जाते हैं, प्रत्येक प्रश्न आपका एक अंक का जो है होगा और इसमें निगेटिव मार्किंग की बात करें तो 0.25 होगा। परीक्षा के लिए आपको जो है 3 घंटे का समय जो है दिया जाता है। अब syllabus की बात करें तो सामान्य ज्ञान से आपके एग्जाम में 30 अंकों का 30 प्रश्न आएगा। आजीविका संबंधित योजनाओं की जानकारी से भी 30 अंकों का 30 प्रश्न आएगा। सामान्य हिंदी से 30 अंकों का 30 प्रश्न, पंचायती राज की जानकारी से 30 अंकों का 30 प्रश्न और ग्रामीण विकास की फ्लैगशिप योजनाओं की जानकारी से 30 अंकों का 30 प्रश्न आएगा। तो ये आपका हो गया कुल 150 मार्क्स। अब सभी को आपको मैं पूरा डिटेल्स में बताता हूँ कि सामान्य ज्ञान में क्या-क्या पूछा जाएगा, जिसमें छत्तीसगढ़ के सामान्य ज्ञान और इंडियन हिस्ट्री हो गया, छत्तीसगढ़ के इतिहास हो गया, सभी के बारे में कि सामान्य ज्ञान में क्या-क्या आएगा। तो सामान्य ज्ञान में आपका राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय महत्व की घटना, यानी कि आपका नेशनल एंड इंटरनेशनल के बारे में जो महत्वपूर्ण घटनाएं रहते हैं उनके बारे में जानकारी, ये जिसमें आपका सभी सामान्य ज्ञान में भारत का संविधान आएगा, राजनीतिक प्रणाली तथा भारतीय प्रशासनिक, जो भी डिटेल्स मैं आपको बता रहा हूँ यही आपके सामान्य ज्ञान में जो है पूछा जाएगा, जिसमें आपका भौगोलिक स्थिति, प्राकृतिक संसाधन, उद्योग, शिक्षा, प्रशासनिक ढांचा, जिसमें आपका छत्तीसगढ़ के इतिहास हो गया, छत्तीसगढ़ की संस्कृति, प्राचीन इतिहास, स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाले सेनानियों के नाम और उन्होंने क्या-क्या कौन-कौन से कार्य किए वो आएगा। पुरातात्विक एवं पर्यटन स्थल के बारे में, संगीत एवं नृत्य, छत्तीसगढ़ की जनजातियाँ, ये इन्हें इनसे भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। उसके बाद बात करें आजीविका संबंधित योजनाओं की जानकारी से, तो इसमें भारतीय कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में उसकी भूमिका, जैसे कि आपका श्वेत क्रांति हो गया, हरित क्रांति हो गया, कृषि का मशीनीकरण तथा पशुपालन आदि का ग्रामीण जनजीवन पर प्रभाव, ये आएगा।
और इसमें आपका समूह समूह को तो आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ लेना, क्योंकि समूह से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि समूह का गठन किस तरह से हुआ, एक समूह में कितने सदस्य होते हैं, और ये सभी आपके एग्ज़ाम में जो है पूछे जाएंगे स्व सहायता समूहों के बारे में। और आजीविका में आपका सहकारिता एवं बैंकिंग व्यवस्था के बारे में भी आपका पूछा जाएगा। जो आजीविका रहता है हमारे डेली लाइफ से जुड़ा वो। पंचायती राज में आपका संविधान बहुत ही ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए। छत्तीसगढ़ पंचायत राज अधिनियम, इस सब के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ग्राम सभा और पंचायत सेक्टर की प्रमुख योजनाओं की जानकारी इनसे भी, और ग्रामीण विकास में आपका पूरा ये। तो जो भी syllabus मैं आपको बता रहा हूँ, इन्हीं syllabus में से आपके ADO भर्ती परीक्षा में जो है एग्ज़ाम में जो है पूछे जाएंगे। तो आप जो है एग्ज़ाम की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कीजिए, हिंदी की तैयारी भी बहुत अच्छे से कीजिए, जिसमें आपका हिंदी का पूरा व्याकरण आपको पता होना चाहिए, जिससे आपकी तैयारी जो है बहुत अच्छे से हो सके। तो हिंदी भी आपका काफ़ी महत्वपूर्ण होता है एग्ज़ाम को जो है क्वालिफाई करने के लिए। तो ये सभी हैं। और बात करते हैं कि आपको जो है कौन से बुक जो है पढ़ना चाहिए, तो आप जो है ADO के लिए ये बुक जो है आप ले सकते हैं। सामान्य हिंदी ग्रंथ अकेडमी जो सुशील त्रिवेदी का है वो उसका आप ले सकते हैं। छत्तीसगढ़ पंचायत राज और नगर पालिका है, जिससे आप जो है ADO भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर पाएंगे। तो I hope कि जितनी भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए। अगर मेरे द्वारा दी गई हुई सभी जानकारी आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी सबसे पहले आप सभी को मिल सके। और आप ऐसे काफ़ी और जो, जो भी स्टूडेंट जिनका अगर कोई भी डाउट्स हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। यह छत्तीसगढ़ में आने वाली new upcoming vacancy है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो थैंक यू. और कमेंट तो आप ज़रूर करना, कमेंट आप लोग नहीं करते, कमेंट करना, वीडियो को शेयर करना, लाइक करना। सो थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।